हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल Health Is Wealth पर। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि जिस तरीके से हमारे हाथों पर फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक उसी तरीके से हमारे पैरों के नाखूनों पर भी फंगल इन्फेक्शन हो जाता है और उसे दूर करने के लिए हमें सुरक्षा के बारे में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। आइए आज जानते हैं पैरों के नाखूनों को फंगल इन्फेक्शन से बचाने के कुछ तरीकों के बारे में। टिप नंबर 1 है सिरका। अपने पैरों के नाखूनों को साफ करने के लिए और फंगल इन्फेक्शन से बचाने के लिए आप सिरके का प्रयोग कर सकते हैं। एक टब के अंदर 50% सिरका और 50% पानी को अच्छे तरीके से मिला लीजिए और इस सॉल्यूशन के अंदर अपने पैरों को कम से भी कम 15 से 20 मिनट के लिए डिप करके रखिए और उसके बाद ब्रश से अपने नाखूनों को साफ कर लीजिए। ऐसा करने से फंगल इन्फेक्शन और आपके पैरों पर जमा गंदगी दोनों ही साफ हो जाती है। टिप नंबर 2 है विक्स वेपोरब। जी हाँ, विक्स वेपोरब हम ज्यादातर छाती में बहुत ज्यादा कफ जमने पर ही लगाते हैं, लेकिन अगर आपको पैरों पर फंगल इन्फेक्शन का खतरा है तो आप इससे अपने पैरों पर मसाज कर सकते हैं। ये आपके पैरों को फंगल इन्फेक्शन से बचाने में मददगार है। टिप नंबर 3 है नमक का पानी। एक टब के अंदर गर्म पानी लें और उसके अंदर एक चम्मच नमक मिला लें और इस सॉल्यूशन के अंदर अपने पैरों को 4 से 5 मिनट के लिए डिप करके रखिए। आप नहाने से पहले भी ऐसी प्रक्रिया को दोहरा सकते हैं और उसके बाद ब्रश की सहायता से अपने पैरों को साफ कर लीजिए। ये आपके पैरों के सारे फंगल इन्फेक्शन को ठीक कर देता है और आपके पैरों को अच्छे तरीके से स्क्रब करके उन्हें चमकदार भी बनाता है। सो दोस्तों, ये है आसान से तरीके अपने पैरों से फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए। इन्हें ट्राई ज़रूर करिए। मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ।